नमस्कार आप देख रहे हैं सटे नियोज और दिन भर के तमाम ख़बरों के साथ मैं प्रेती सागर ख़बरों में बात करेंगे सबसे पहले आज की सुर्ख्यों के जमशेरकूर के बागबेडा में सिक्षक के घर हुई डखेती मामले में च्छा की रपता जोरी किये गए आभुशन बरामत सराइके लागेती रूल डी में हुई आंगनमाडी सेविका की हत्या कांड का हुआ कुलासा ब्रेमी निकला कातिल आंगनबाडी से भी काउन एक बड़ फिर शुरू किया आंदोलन यह मावास घेदने के दीचे तावनी और जमशेदपूर पहुंचे माँ भारत में श्रकिष्ण की भूमी का निवाने वाले इक तीछ बातवाच धारा 370 हटने पर जताई खुशी खबरे अविस्तार से और खबर में बात करेंगे सबसे पहले जमशेदपूर के पुलिस द्वारा पकड़ाए गए अपराधियों की आपको पता दे जमशेदपूर के बागबेडा थाना अंतरगर ट्राफिक कॉलोनी में 11 अगस्त को सिक्षक संतोष कुमार के घर में हुई डकैती मामले का पुलिस ने उद्भेदन करते हुए छे अपराधियों को पकड़ने में सफलता हासिल की है पकड़े अपराधियों से पूस्ताश में शहर के विबिनिथाना छेत्रों में हुई लूट पार्ट और चोरी जैसे कई अपराधी खटनाओं का भी खुलासा हुआ है इस पूरे मामले पर एक संबाधाता सम्मिलन आयोजित कर एसेसपी अनूप बिर्थरे ने बताया कि 11 अगस्त की रातरी में सिक्षक संतोस सिंग अपनी पुत्री को लाने के लिए भुनेश्वर गह वे थे इसी भी शग्यात अपराधियों द्वारा उनके घर में मौजूद उनके मामा ससुर को बंधक बनाकर डखेती की घटना को अंजाम दिया गया था इस संबन्द में प्रात्मी की दर्ज करते हुए डियस्पी विदी वैवस्ता की निर्थत्तु में एक टीम का गठन किया गया था इस टीम ने ज्वाँच परताल कर मामले में सनलिप्त कुल 6 लोगों की गिरफतारी की पकड़े कए लोगों में पांच डखेती की घटना में शामिल थे तो वहीं एक अन्य इनसे चोरी के आभुषणों को खरीद कर बेशने का काम करता था गिरफतार अपरादियों में जमशेदपूर के बागबडा निवासी विशाल सर्मा, सीबु कुमार यादव, सुनील यादव, सचीन मातो, आभुषण दुकांदार अरविन प्रशाद और टेलको थानाशेत्र के जेमको का सुसिल सिंग शामिल है पुलिस ने इनके पास से भारी मात्रा में सिक्षा के घर से चोरी किये गए सामान, सोने, चांदी के आभुषण, लैप्टॉप और डिवियार समेच चोरी करने में उप्योगत कई सामान बरामत किये हैं तो एक ग्रह डकेथी की घटना बागवेडा में हुई थी, जिसमें टीचर के घर से एक लैपटॉप लूट करके क्रिमिनल्स ले गए थे, कैमरा ले गए थे, उनके यहां से कुछ जोलरी वो लोग लेकर के गए थे इसमें जमशेत रुपलिस ने उसमें टीम का गठन किया, जो टीम सिटी एसपी के नितरित में काम कर रही थी, उसमें टीएसपी, लॉइन ओर्डर, बागवेडा थाना प्रभारी और अन्य आफिसर सामिल थे इन लोगों ने बहुत मेहनत करके और इस कांड का बहुती सटी को द्वेदन किया है, इसमें टोटल छे लोगों के अरेश्टिंग की गई है, जिसमें पांच क्रिमिनल्स हैं, जो इस टकेजी की घटना में शामिल थे, एक सोनार है, अर्विन परसाद नाम का, जिसने अनेक जो है लूट और चोरी की घटनाओं में जो इन क्रिमिनल्स ने आभूशन इचाएं, खबरों में बात करेंगे अब सराइकेला जिले की, आपको बता दे, सराइकेला जिले के तिरूलडी थाना च्षेत्र के लेटमदा गाउं में 15 अगस्त को हुए 30 वर्षिया आंगन मंडल के स्डिपियो धिरेंद्र बाका ने बताया कि संतोसी महतो की हत्या की जाच के करम में उसके प्रेमी सुखेन महतो और इश्वर चंद महतो का नाम सामने आने पर उससे पूस्ताच की गई, तो वह तूट गया और घटना को अंजाम देने की बात स्विकार कर ली, पु इतना की रात या सुखेन महतो संतोसी देवी के घर पहुचा और जबरन सारीक संबंद बनाया, जिसके बाद इनके बीच फिर भी बाद हुआ और गुसे में आकर सुखेन महतो ने फरसे से बार कर संतोसी देवी की निर्वम हत्या कर दी और फरार हो गया, पुलिस ने जब हम लोगों ने अनुसुंधान किया, और अनुसुंधान के करम में गांड हम लोग डिटेक्ट किये और इसमें पता चला कि उसकी हथिया उसके एक फ्रेमे निकर दी थी, जिसे ये महला पने पती से लग बगदोस्वा से अलग रह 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 थी, पुरू में इस महला ने पती के खिलाब तात्मी के दर्ज कराई थी, जिसमें इसका पती तो हम लोगों ने जिल भेजा था, उसके पास इस महला का सुपेन महतो, उसकी महतो के नाम के एक लड़के के साथ दिन समन्द था, और जब महला ने उस पर साजी के लिए जबाब डाला था, तो घटना की र अन्य मांगो को लेकर एक बर फिर अपना आंदोलन शिरू कर दिया है, आंगनबाडी करमचारी संग के बैनर तले आज जमशेद पूर के जिला मुख्याले के समक्ष आंगनबाडी से भी कायन धरना पर बैठ गई पूर में भी इन लोगों ने अपनी मांगो को लेकर एगरी को इस्तित मैदान में अंदोलन किया था, जिससे राजसरकार हिल गई थी, मुख्यमंत्री रगवर्दास का इन लोगों ने घिराव कर दिया था, लेकिन अब तक उनका मांदे नहीं बढ़ा है, उनके विभागय की ओर से कोई कदम नहीं उठाया गया, तो वे लोग फिर से नहीं लड़ाई लड़ने की घोशना कर देंगे, इसको लेकर किसी भी हद तक यह लोग जाने को तयार है, इन लोगों ने कहा है कि अगर उनकी मांगों को लेकर कोई कदम नहीं उठाया गया, तो वे लोग पहले मंत्री लुईस मरांडी और फिर मुख्य मंत्री रगवर्दास का घर घेरेंगे क्योंकि उनकी मांगे जायज है अब तक हमारा मांग पूरा नहीं हुआ तो अभी आज हमें अहां बैठे हैं कि मुख्य मंत्री को हम डीसी के माध्यम से सभी जीला के माध्यम से संदेश जाये कि सेवी का हरताल पे हैं अपना काम बाधित कर चुकी है उधर बीयार चोपड़ा की निर्देशित धारा वाहिक महा भारत में भगवान श्री कृष्ण की भूमिका निभाने वाले और कभी जमशेदपूर के सांसद रहे नितिश भारदवाज आज बरसो बाद एक बार फिर से जमशेदपूर कहुँचे नितिश भारदवाज ने कहा कि यह भाजपा के एजंडा में शुरू से रहा है कि जो भाजपा बोलती है वो करती है इसी कड़ी में धारा 370 को हटाये गया है उन्होंने बताया कि जमशेदपूर की बात की जाये तो सहर में काफी जादा विकास हुआ है हाला कि वो यहां बिष्टूपूर सित लोयला स्कूल के परिसर में नाटक चक्रवियू का मंचन करेंगे वैसे नितिश भारदवाज 22 साल बाद शहर पहुचे हैं इधर एक होटल में आयोजेद संबादाता सम्मिलन में उन्होंने मीडिया से बात करते हुए कहा कि जम्मू कस्मीर से धारा 370 हटाने के मोधी सरकार के फैसले का वे स्वागत करते हैं जो इस फैसले से इत्तिफाक नहीं रखते और स्वागत करने के बजाए विरोध कर रहे हैं वे मुर्ख हैं नितिश ने कहा कि जो काम बहुत पहले हो जाना चाहिए था देर से ही सही मोधी राज में हो गया अब जम्मू कस्मीर की दशा और दिशा बदलेगी इस मौके पर उनके साथ भाजपा के जिला देक्ष दीनेस कुमार दिलिप गोयल समित अन्य लोग मौजूद थे वंदू परिशत भी है वनवासी के लिया नाशनम भी कहते हैं अलग अलग उसमें यह नाम है लेकिन जो मुख्यधारा का नाम है वो FTS है Friends of Tribal Society वनवासी क्षेत्रों में जहां पर सरकार जाकर स्कूल नहीं खोल सकती या अभी तक सरकार नहीं पहुँच पाई है ऐसे दुर्गम प्षेत्रों में जाकर एकल विद्याले के नाम से एक पेड के नीचे गाओं के लोगों को बच्चों को एकठा करके उनको विद्या का दान देना विद्या दान करना ये इनका उद्देश है संस्था का और इस संस्था के विशय में अधिक से अधिक लोगों को जानकारी हो और लोग इसके डोनर्स भी बने जैसे मैं खुद इसका डोनर हूँ वही जारकन प्रदेश महीला कमिटी की सची पूजा सिंग के घर में 7 लाख रुपे मुल्य के जेवरात और 50,000 रुपे नगद चोरी हो गई इधर कॉंग्रेस में तरी पूजा सिंग ने मामले के संबंद में जानकारी देते हुए बताया कि सनीवार को देवनगर इस्तेतावास से सुबह उनके पती दो पालतु कुत्ते को घुमाने निकले हुए थे वह और उनकी पुत्री दूसरे कमरे में सोही हुई थी बीस मिनट के अंतराल में चोर घर में घुसे और अलमारी में रखे साथ लाख रुपे मुले के जेवरात पचास हजार रुपे नगद, कागजाद, एटियम कार्ड, आधार कार्ड वा अन्य समान चोरी कर चलते बने उन्होंने बताया कि इसकी सूचना सीता रामडेरा पुलिस को दे दी गई है पुलिस ने पहुँच कर जाज परताल की है कॉंग्रेस मित्री ने आस पडोस की वको पर ही चोरी की घटना को अंजाम देने की आशंका जताई है लगतार घटी है कल क्या हुआ और मेरा पुर्ण कुट्ता को लेकर पांच बजय भूर में गया थे बढ़ार उनको घुमाने के लिए उसी पcandoon के मेची ने होकने मेरा पने कर लोँ परा में और मेरे घट्टे मेरे जवा पर सुली याW और चाइबासा के समीब बाइक पर सवार एक महिला सहीत तीन लोग अग्या ट्रेलर के चपेट में आकर जखमी हो गए घाईलों को इलाज के लिए अमजे मस्पताल में भरती किया गया है इधर परसूडी के रहने वाले जखमी बलवद्र सिद्धू ने बताया कि सूचना आई थी कि उनकी मा का दिहान थो गया है खबर मिलने के बाद बाइक से वह अपने चाचा वह पत्नी के साथ गाउं जा रहे थे इसी भी चैवासा के समीप अग्यार टेलर ने उने धक्का मार दिया बाद में उन तीनों को इलाज के लिए अमजे मस्पताल में भरती किया गया मनजारी था ना? बाद ममार बाद में अगे परसूडी ना? थानौत अजय आतर नगतर अच्छा इन यहां तुर्ट है कोजो फुल से तोड़ा ठीछे मिन जर्टे लेकर मंजारी करना जांफिस लीजारा जा लिए जाही है जा वक्त चला है अब एक छोड़े से ब्रेक का ब्रेक के बाद खबरे और भी है तब प्रत के लिए देखते रहिए सेटी नियुज जुआ कर्मठ और जुझारू नेता शंभू चोडरी आज किसी परिचे के मुहताज नहीं है जनता की आवास बन कर उनको हग दिलना घरीब और जरूरतमंदों की मदद के लिए हमेशा ततपर रहने वाले शंभू चोडरी को लोग भविशका प्रतिनिधी के तोर पर देखते हैं मानगो नगंदिगम घुशित करने को लेकर शंभू चोडरी ने जोरदार आंदुलन की शुरुआत की थी साथ ही मानगों की अंचल बनाने में भी उनकी अहम भूमी कर रही उतना ही नहीं सैक्रों गरीबों को पेंशन और स्वास्त सेवा मुहिया कराने में शंभू चो मानगो ख्षेत्र की जंता के लिए लगातार संगर्स करने वाले शंभू चोडरी ने अपना अलग मुकाम बनाया है और शेत्र की जंता को उलपर अटूप विश्वास है फिलहाल मानगो में नगर निगम चुनाव करानी की मान को लेकर शंभू चोडरी आंदोलन रत है भर अरहाल हर दिल अजीज और जंता के लिए हर वक्त उपलब धर हैने वाले ऐसे जुझारू युवा नेता की जरूरत लोगों को है जो उनकी आवाज बनकर उचित फोरम में उठा सके और लोगों को न्याय दिला सके मानगो ख्षेत्र की जंता को शंभू चोडरी से काफी उ जारकन स्टेट हज कमेटी के चेर्मन रिजवान खान एक कारिक्रम में शिर्कत करने जमशेदपूर पहुंचे मानगो ओल्ड पूर्लिया रोड इस्थित आजाद मेरेज हॉल में अंजुमन खादिमुल हुजाज जमशेदपूर की ओर से आयोजित कारिक्रम में जारकन स्टेट हज कमेटी के चेर्मन रिजवान खान ने शनीवार को सिरकत की इधर सिटी ने उसे बाचित करते हुए हज कमेटी के चेर्मन ने बताया कि हज पर जाने वालों में जमशेदपूर के महत्वपून भूमिका रहती है इस साल साड़े 2100 लोग पूरे जारकन से हज पर गये थे इस बार एक शत के नीचे हज आत्रियों को सारी सुविधाय मुहया कराई गई थी उन्होंने कहा कि अगले साल हज आत्रियों को और बहतर सुविधा देने के लिए अभी से लोगों का सुझाओ लेकर तेयारियां की जा रही है जार्कन में जार्कन हज कमीटी इसको इंपोर्टन समझ के अभी हाजी जो भी गया हुसके बाद फिर मैंने सोचा कि नहीं जमशेटपुर जाना बहुत ज़रूरी है और वहाँ पे जाएं यहां के जो हज से जुड़ेवे लोग थे चाहे वो कॉडिनेटर हो चाहे वोलेंटियर्स हो चाहे किदमत करने वाले जो भी गूरूप है उनका मांगता है कि नहीं आप भी यहां पे आईए और वेलकम के साथ उदर पुर्वे सिंभम जिले के पोटका थाना च्छेतर की दमाकी पुरलिया के समीब स्कूटी और बाइक के बीच में सीधी टकर हो गई इसमें दो किर स्थिती गंभीर बनी हुई है गटना के संबन्द में बताया जा रहा है कि स्कूटी सवार दो इवग हाता से जादुगोडा की ओर जा रहे थे तभी दमाकी पुलिया के समीब विप्रित दिशा से आ रहे है बाइक से उनकी सीधी टक कर हो गई इस दुरगटना में स्कूटी सवार दोनों इवग गंभी रूप से घायल हो गए इस्थानिय लोगों की मदद से दोनों घायलों को 108 एम्बूलेंस सेवा की मदद से इलाज के लिए MGM भिजवाया गया वहीं बाइक सवार दोनों इवग भी घायल बताया जा रहे हैं दुरगटना के बाद दोनों इवग बाइक लेकर फरार हो गए वहीं स्कूटी सवार दोनों इवग बिजली वग में कारे रत हैं इस्थानिय लोगों का कहना है कि दमाकी पुलिया काफी जड़ जड़ हो चुकी है और पुलिया के समी बड़े-बड़े गड़े हो जाने से साइड बचाने के चक्कर में बाइक और स्कूटी के बेच सेधी टक्कर हुई है इसका यह दिया हुआ है मैनुवल बुख है गड़ी में देखी न उसका घरो लगता नमबर तो है इसना पॉल कर दिया यह बता है कि कि दोनों गड़ी जाने से एक गड़ी को रुखना पड़ता एक गड़ी पार होगा उसके बाद दूसरा गड़ी जाएगा जर जर इस्तिति है तो गड़ा है और किस में टक्कर हुआ है तो बता रहा है कि जोनों मोटोसेकल से हुआ है और उदर से गाड़ी आ रहा था गटा के चलते उस साइड किया तो इन लोक टक्रा गिया कितने लोग गया लगे लगे लेक्षिज विपर्समेंट में बढ़े हैं गायल कुछ गायल है दो दो जून तो चला गिया जो गायल किय और राशी के प्रसिद्ध धार्मी केवं सामाजिक संस्था श्री राणी सती मंडल अपना 38 वार्शी को 17 अगस्त को मनाएगी इस अफसर पर कई कारेक्रमों का आयल जिन होगा जिसमें श्रुधालू बढ़ चड़कर हिस्सा लेंगे वाशेकोट सुबर साड़े छे से रात्री साड़े आठ तक हर्मू रोड इस्तित मारवाडी भवनें बड़े धूमदाम से मनाया जाएगा इस महत्सों के सुरुवाद गनेस पुजा के साथ होगी इस महत्सों के अवसर पर श्री रानी सती, दादी क्या, भव श्रिंगार, छपपन भोग, भजन, अखंड जोत का विराट कारेकरम रखा गया है कारेकरम की जानकारी आयजकों ने एक प्रिसवारता आयजित कर दी हमारा ये रानी सतीन मंदल का अर्टिसवारति नौटसव है ये 18 अगस्त रिवार के दिन बड़े दूम नाम से मनाया जा रहा है सुबह 6 बजे से गनेश पुजा से ये प्रोग्राम सुरू होगा दीन बर प्रक्टि में की दादी का प्रसाद भजन मालार होदर रहेगा एवं इसका समापन रात्री साड़े 9 बजे महार्जी के साथ होगा इसमें हमने इस कारेकरम को कई तरह कर से सजाया है सब का अपना अपना विवाग है और श्री श्याम मंदल रांची का चार दिवसिया बावनवा वार्शिक श्री श्याम महसव दिनाग 5 सितंबर 2019 से 8 सितंबर 2019 तक अत्यंद धूमधाम से आयोजित किया जाएगा इसके तयारी अभी से की जा रही है कारेक्रम का आयोजन अग्रसीन पतिस्तित स्री स्याम मंदिर में होगा इस महसो की तयारी जोर सोर से चल रही है महसो के प्रचार प्रशार हेतू आज अग्रसीन पतिस्तित स्री स्याम मंदिर के सभागार में पोश्टर का लोकार पन किया गया इस मौके पर स्रीश्याम मंदल के सदस्यों के साथ कई गन माने लोग उपस्तित रहे परसार के प्रसार के अज श्रीश्याम मंदल के सवागार में मौके पोस्टर का लोग पर पर पूप पर यह कारेक्रम कहां पर इसमें क्या खास है साथी सराई के लाजिरे के नगर परिशत कपाले कारियाले परिसर में विकलांगों के लिए एक दिवस्या कैम्प लगाए गया कैम्प में स्थानिय भाजपा विधायक सादू चरण महतो सरीक हुए उन्होंने बताया आईश्वान भारत के तहट नी सहायों को इलाज के लिए गोल्डेन काड दिये जा रहे है 37 लोगों को गोल्डेन काड देने का लक्ष रखा गया है उन्होंने कहा कि बिजली समस्या के समधान के लिए पुराने बिजली खंबे और तार बदले जा रहे हैं और इस कारे के लिए एजेंसी का चैन किया जा चुका है और एजेंसी काम करना शुरू कर दी है वहीं कारपालक पदादिकारी आरपी गुपता ने योजना के बारे में जानकारी दी और कुछ-कुछ लोगों को जिंगा बना हो ताकि जो निशाहाई लोग यह आकर के अपना टिर्वेंट जा करके करा सकता है कि 50,000, 60,000 लाग रुपिया, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000, रुपिया नहीं जुगड कर सकता है नगर आवास और पिकास विवाग जार्वेंट सरकार के द्वारा बेल नियो एलम के तहर जितने भी हमारे SSG ग्रूप चल रहे हैं उनके लिए उनके स्वास्त और पोसन से संबंधित एक मिसन मूड कारिकरम चलाया जा रहा है जो कि आनामी दो अक्टूबर तक अभी चलाया जाना है जिसमें सारे हेल्प ग्रूप जितने भी है उन्हें आइसमान कार्डियोजना के तहत उनको जोड़ा जाना है साथ ही साथ जितने भी लैक्टिक मदर है जो जमशेथपूर के बालिगुमा में चिनहित जगहा पर जल मिनार नहीं बनाय जाने के विरोध में इस्थान या ग्रामिनों ने खादिया आपूरती मंतरी सर्यूराई को एक मांग पत्र सापा इसके साथ ही ग्रामिनों के प्रतिनिदी मंडल ने जिला मुख्याले में प्रदर्शन किया और उपायुत को भी अपनी मांगो से आउगत कराया ग्रामिनों का कहना था कि बाली गुमा गोडगोड़ा गाउं में जल मिनार बनाने के लिए अनाबाद सरकार के जमीन चिनित की गई थी जिसका ग्रामिडों ने भी समर्थन किया था लेकिन अब कुछ भूमाफियों की मिली भगत से मानगो अंचुलादिकारी द्वारा प्लॉट नंबर साथ को बदल कर गोडगोडा गाओं में ही मंगल माजी के व्यक्तिकर जमीन पर जल मिनार का निर्मान करवाया जा रहा है जिसका ग्रामिडों ने विरोज शुरू कर दिया है इधर ग्रामिडों ने बताया कि अगर किसी के व्यक्तिकर जमीन पर जल मिनार का निर्मान कराया जाएगा तो लोगों का विरोध जिला प्रशासन को जहलना पड़ सकता है कुछ बंउन के चीनित है के लिए केरिए के लिए का मनना नहीं लगे एप डिसेख सेयां के लिए भीडिए हाम कोरेंगा और उसने व्सका उर्च चेह को अजाना नहीं है चलते चलते एक बार फिर से नजर डालेंगे अब तक की सुर्खियों पर और अभी के लिए बस इतना ही कल फिर मिलेंगे कुछ अन्य खबरों के साथ तब तक के लिए दीजिये सिटे नियोज की पूरी टियम को इजाज़त नमस्कार